हलो स्टुदेंट्स वेल्कम बैक टुद प्लेटफोर्म आप विम्राविद्यालेगी क्लासिश्च लास्ट वीडियो लेक्चर्स मां आपनें जे मिकेंडिजम्स चा एक्टिव ट्रांस्पोर्ट नी येत्रों मिकेंडिजम्स विसे चर्चा करिये थी एन आज ये लास्ट ट लिंक्ट एक्टिव ट्रांस्पोर्ट के जे फोर्च मेकेंडिजम्स माते एक्टिव ट्रांस्पोर्ट नी ट्रांस्पोर्ट अप सर्टेंग्स रिक्वायर्स अवेलिबिलिटी अप फ्री एनर्जी रिलीस फ्रॉम हाइड्रोलेसिस ऑफ एनर्जी विच फोस्फो डास्ट बंड हो है एनना hydrolysis थी generate था हुए दा है ओक है भी इनरजी के फ़्श्पफाट दा यजवां थी जनरेट था हुए देखे एनसा नी जरूर गड़े चाहे तो के phosphate bond जे hydrolysis थाया बची तुट्या बची जे energy release थाय एनी जरूर रहती बच इस transport mechanisms are not capable of utilizing of energy from proton motive force देखे आजे transport mechanism चाहे ये capable नथी utilization माटे क्वाना utilization माटे मतलब के specific चाहे के आ ट्रांस्पोर्ट इस system ये only work कर से phosphodiester bond थी release है ला phosphate bond नी जे energy थे एना थी बाक्की कोई पर energy अधर के ATP3 माले थे पोटी proton motive force थे माले थे एना थी आ जे transport mechanism चे work कर से नई हवे येवा substrates के जे entry नथी करी शकता आपने जो लास्ट जे ट्रांस्पोर्ट मेकेनिजिम आपने थाण जोई active transport facility diffusion passive जोई आपने जोई मोले क्यों अले energy थी without energy जोई जोई gradient आपन ग्रीडियंट स्यवा मोलेक्योज की जे मैक्रोच गैं मतब़की जे साइज मां मोटा जए बट एनी जोरूर सेल में छे नेसेसरी चे तो एन्योड ड्रांस्पोर्ट आपड़े रिक्षे करा ये रहे जो पच्छी एन्नी एंट्री एन्ना आपड़े आपे शक्यों राइट सो यू तिलाइजेशन अव सब्स्ट्रेट यू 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 तिलाइजेशन करवो कि जी सेल नी अंदर थाई शक्ता ना थी यूजुली small molecules are capable of entering the cells by mechanism of transport discussed so far okay अप्रे जूयू अन्य आप्रे चर्चापन करी कि जी small molecules जी capable हो यूचे एंटर थावा माते राइट अन्नी transport mechanism वी से आपडे जूयू हावेवर certain substances especially macromolecules and highly charged molecules are incapable of entering cell अमुक एवा substances जी है कि जी macromolecules like okay especially macromolecules and highly charged molecules होईचे एंदर एंटर थाई शक्ता ना थी ए incapable होईचे still they can be degraded and utilized by the cells after their extracellular degradation यूदे के extracellular cell नी outside होईचे तो तो अपड़ मितलो कि still एने अपड़े degrade करी ने तोड़ी ने अपड़े cell यूटिलाइज करी शक्की है जी आएक ओप्शन जी mechanism of extracellular degradation of substrate extracellular जी सब्स्ट्रेट छे है एनने तोड़वा माटे degrade करवा माटे कही mechanism यूज़ थाएज है तोकि organisms are capable of secreting extracellular enzymes which are hydrolytic in nature ओके organisms वहाई छे क्या पे वलवाई चे यह मूँ प्रकाना enzyme secret करवा माटे कि यूज़ एक्स्ट्रा-cellular enzyme आपड़ जाना कही है ची है अने hydrolytic वाई चे नेचर माँ के जी macromolecules वाई चे यह एननो सु करे चे hydrolysis करे चे यह एडला के यह एनने degrade करी देश है यह smaller molecules मा सु करी देश है convert करी देश है इन्जाइम्स enzymes are released in the extracellular environment of the organism and whose hydrolysis of macromolecules ओकी आई enzymes हो थासे extracellular environment ने रिलीस थासे यह एनना कारने सु थासे macromolecules चे यह एननो hydrolysis थासे and the resulting products of hydrolysis are then capable of entering cell by the transport machinery of the cell अवे जे hydrolysis थायू चे तो macromolecules मा convert जाई गयू चे तो पच्छी तो यह जे normal जे आपड़ी transport mechanism जे त्राण जोई यहामा धी कोई पन transport machinery नो use करी ने यह जे substances जे ए ट्रांसपोर्ट थाय सक्से cell नी अंदर these extracellular degradation of macromolecules is called extracellular digestion ना प्रसू कईसू extracellular digestion some of such hydrolytic enzymes are listed in the table number 3.1 ओकी तो अदमने यहां जोई शेको छो के आमोग जे macromolecules second number नी जे लाइन मा दमने आपड़ा चे starch, pectin, kaitin बदाई polysacuride जे यहना पच्छी proteins मेलोके peptides यहना पच्छी नुक्लिएस यहलेके DNA, RNA नुक्लिक एसीड के जेना माटे नुक्लिएसीज जे एंजाइम यूस तासे routine माटे peptidase कारांके peptide नू बने लू छे peptide bond राइड ओके amino acid नी जे लार्जर चे एंवाज अन्ने esterase लेके lipid माटे जे एंजाइम यूस तासे ओके अवे आ मशीनरी काया मोलेक्यूस माँ जोवाँ माटे चाया टाइप ना तोके bacillus subtilis चे पेक्टिनेज निवाद चे तोके bacillus polymix यू रितना one by one तम्हें जोई शोको चोके polysacuride माटे प्रोटीन माटे नुक्लिक एसीड माटे अने फिल्णीपीड चे एना माटे जुदआ जुदा जुदा प्रकार ना एंजाइम जुदा जुदा मॉलेक्यूस माटे वर्क करेच Solomon के चे एक्स्ट्रसेल्यूलडरी हां एक्स्ट्रसेल्यूलर एंवार मेंट मा his new ठाय चे शिक्क्रेट था चे कारणने आवा जे complex molecules, macromolecules एनो degradation तसे, अने पची जी smaller molecule मां converts होया छे, amino acid, decarval, deoxy, ribonucleosides, ribonucleosides, diaphil glucose, cellulose, और काई, ये विद्धास्ट तसे entry करिशक से, okay, most of these hydrolytic enzymes are regulated by catabolic repression, okay, in presence of readily utilizable sources of carbon and energy, the synthesis of these hydrolytic enzymes are repressed, इतले के, आज ये enzyme नुझे regulation चे, हाईड्रोलाइटिक enzyme नुझे catabolic repression तो जाए से, बाई, तो कि जो आक, मतुकि जे नेसेसरी चे, जे सेल ने molecules, like carbon and energy, जो ये present हसे, तो आवा हाईड्रोलाइटिक enzyme ने सुकर देशे, repress करी देशे, ये नुझे प्रोडक्शन ने अठकावी देशे, जिया सुधी, आँ molecules प्रेजन्ट छे, तिया सुधी, जो नहीं होए, तो पचि ये आवो molecule ने सुकरवा माँसे, induced करवा मा जाया, जे सिंथेसे अकर्स अले इंदे अपसंस और वर्य लो चंटरेशन अव रीडियली उतिलाइजिएशे, तो ये जियारे आवा रीडियली उतिलाइज़ाबल सुब्स्टेंस नो चंटरेशन एकदम लो असे, एकदम अच्छु असे, तो ये वी बक्सते ज आज ये अन्जाइम छहें ऐनुग सुथाजी संथेसिस थासै, इन एडिशन पस्टेशन मोस्ट एकद्च्ण एंजाइम्जाइमस अर इंदूसी बल एन एन इंदूसी बल तर्स ये इन आवी कंडीशन मा जा एकद्च्ण जाइमस थाहें ये इन्डियूस थासै ये तो गर्से आवा आ टाइम में सुझसे हाइड्रोलाइटिक एंजाइम इंड्यूस करवा मावस जैना कारण है बारना एंवार्मेंट माजे मॉलेक्यूल चैननों डिग्रेड करसे ज़रूरी मॉलेक्यूल चैनन अप्टेक करसे अल्सो सम् एक्जो एंजाइम से एक्जो एंजाइम से एक्जो एंजाइम के जे सेल द्वारा सीक्रेट थाए जैनने बाहर नू जे डिग्रेडेशन एल्लेक्यूल चैननों सुखराव से एल्काएम से एल्क जे जे मोदिफिकेशन क्राव से और पजियान एंट्रिय अपसे कि दिग्रेडेशन अफ नुक्लीयो टाइड्स तू नुक्लीयो साइट से एल्लेकी जे लार्जर चैन्य नूक्लीयो शाइड मॉस उबड़ेशन करेज लिए इसे इंग्रेडेरेशन त टोक्सिफाइब देम लेके जो सेल नी बहाना एन्वार्मेंट मा यो कोई टॉक्सिक सब्स्टन्स चाहे तो एने सुखर से डी टॉक्सिफाइब कर देसे अच्वा तो एने डिग्रेट करी देसे लाइक डिग्रेडेशन ओव बीटाल एक्टम तो पैनी सिलीनी बाया बेक्टेरिया यही ना आउटर अन्वार्मेंट माह शें तो पैनी सिलीन ऐस ए inspirator कोने आने इस शुख रसे थोके पैनी सीलीन नी जे बीटाल एक्टम रिंग चैने तूड़ी दे से एनना कारणे जे पैनी सीलीन छे डिग्रेड खते से अने ये कोई इफेक्ट नहीं करे सेल में तो मैं यह जो श्रकोचों कि जाएंजाइम्स चे अन्या काराणे थाती जी एक्षन चे घ्री बो नुकलियोज 1 छे यह हाईड्रोलाइज करसे आरने ने ने डी एन एंडोनुकलियोज 1 छे डी यह एन ने कलेव करसे यह विरितना तम्हें बद्दाच अन्या जो श्रकोचों लास्ट माझे पैनी सीलीनेज जे आपड़े वाद करी के जे एनी बीटा लेक्टम रिंग में सुकर से डिग्रेट कर से, ओके तो आतू अपनो यूनीट वन के जे नो लास्ट टोपी कहीं आपड़े क्या चैने, नेक्ट विडियो लेक्ट से आपड़े यूनी तुनी शर्वाथ करे सु ओके, फोप यू लाइक इत थांक यू फोर वचिं थांक यू